NEET 2023 हो चुका है। जिन बच्चों को 2024 के लिए ड्रॉप लेना है उन्होंने डिसीजन ले भी लिया है, पर ये सात गलतियां हैं जो लगभग हर एक नीट एस्पायरेंट ड्रॉप लेने के दौरान करता है, और इनमें से कुछ गलतियां तो ऐसी हैं जो स्पेशली NEET 2024 Droppers इस साल कर रहे हैं। देखो, ड्रॉप लेने के बाद हमारा टारगेट 680 प्लस ही होना चाहिए, पर अगर हम इन गलतियों को अवॉइड करेंगे तभी ऐसा कर पाएंगे। तो हम डिस्कस कर लेते हैं भाई कौन-कौन सी गलतियां हैं, हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं उनको। सबसे पहली गलती तो देखो, वेटिंग फॉर द रिजल्ट। अभी तो बहुत समय यार, NEET 2024 में एक साल है पूरा, आराम से रिजल्ट आएगा, फिर काउंसलिंग होगी, उसके बेसिस पे डिसाइड करेंगे कि ड्रॉप लेना है नहीं लेना। मेरे भाई ऐसा कौन सा बच्चा है जिसको अभी तक ये क्लियर नहीं हो पाया कि उसे कॉलेज मिलने वाला है नहीं मिलने वाला? देखो सीधी सी कहानी है, अगर देखो पहले तो सुनो, अगर तुम श्योर नहीं हो तो मैं ड्रॉप लेना ही लेना, तो मेरा वो वीडियो देख लो जिसमें मैंने 40 मिनट में बिल्कुल एग्जैक्ट एनालिसिस करवाया है कि किस बच्चे को ड्रॉप लेना चाहिए और किस बच्चे को नहीं लेना चाहिए। वो वीडियो तुम्हें अगले एक साल के लिए मेंटली प्रिपेयर भी करता है कि तुम्हें क्या-क्या चीजें सेक्रीफाइस करनी पड़ेंगी अगर तुम ड्रॉप लेने वाले हो तो। उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको देख लो। अब मैं मान के चल रहा हूं तुम श्योर हो तुम्हें ड्रॉप लेना है, है ना? या फिर देखो मार्क्स तो इस वक्त सबको पता ही है ना यार। देखो जो तुम्हारे एक्सपेक्टेड मार्क्स आ रहे हैं सबने काउंट कर लिए होंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, फिजिक्स के आंसर की मैंने निकाल दी थी, सभी ने काउंट करेंगे, उसमें से ज्यादा से ज्यादा 5 से 10 नंबर ऊपर हो, नीचे होते हैं। कट ऑफ किस कितने मार्क्स पे कौन सा कॉलेज मिलने वाला है वो भी हल्का फुल्का आजू बाजू रहता है। तो यार मैं बोल सकता हूँ कि लगभग वो सारे बच्चे जिनके नंबर 600 से कम है वो तो बिल्कुल श्योर हैं कि भाई जो कॉलेज तुम चाह रहे हो वो तो तुम्हें नहीं मिलने वाला है, तो ड्रॉप तुम लेने वाले हो। तो अगर ड्रॉप लेने वाले हो तो अब ये सोच के समय बर्बाद मत करो कि रिजल्ट आ जाएगा, मे बी कुछ मैजिकली हो जाए और उसके बाद फिर मैं डिसीजन लूंगा। इंडीड पेरेंट्स भी कई बार ये वाली चीज रिकमेंड कर देते हैं, तुम इसमें बस अपना समय बर्बाद कर रहे हो। देखो क्या होता है, अभी ये देखने में ऐसा लगता नहीं है कि यार लगता है कि अभी तो बहुत दूर है यार एग्जाम, बहुत समय, ये 2-3 हफ्ते की वैल्यू नहीं होती। पर जो बच्चा अभी मई में स्टार्ट कर रहा है और जो बच्चा जून में स्टार्ट करेगा, उन दोनों के लेवल में जमीन आसमान का फर्क होगा। 20 दिन का गैप होगा, वो 20 दिन का गैप छोटा नहीं होता, अभी छोटा लग सकता है पर जब फाइनल एग्जाम आता है तो एक एक दिन की वैल्यू पता चलती है। तो यार अगर करना है NEET 2024, उसमें तगड़े नंबर लाने हैं तो इमीडिएटली अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करो। जैसा भाई हमने अपना पहला बैच थर्ड, नाइन्थ मई को स्टार्ट कर दिया था, अभी हमारा दूसरा बैच 13th मई से आ गया, तीसरा बैच 16th मई से आएगा। तो यार क्योंकि जो सीरियस एस्पायरेंट होते थे इमीडिएटली स्टार्ट देयर प्रिपरेशन, एक एक दिन की वैल्यू होती है, तो समय बर्बाद मत करो। एंड में जब आएगा ना एग्जाम तो एक एक दिन की वैल्यू हमको पता चलती है। अगली चीज <laughs> क्योंकि भाई अभी 2023 में है, अगर मैं फिजिक्स का एनालिसिस करूं तो 2023 में भाई इतने सारे आसान क्वेश्चन थे फिजिक्स में थे, सिर्फ 2 क्वेश्चन डिफिकल्ट थे। तो अब सारे बच्चे चिल हो गए कि चलो यार फिजिक्स तो अपना आसान आता है, तो इस साल ना अपन सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड फिजिक्स पढ़ लेंगे, इस साल ना अपन सिर्फ फॉर्मूला फॉर्मूला पढ़ लेते हैं, हर फॉर्मूला पढ़ के 4-5 क्वेश्चन लगा लेते हैं, चलो फिजिक्स तो अपनी तैयार हो जाएगी। ऐसी गलती पता है अभी रिसेंटली हुई थी, ज्यादा समय नहीं है, अगर शायद तुमको नहीं पता होगा पर 2020 चार साल पहले 2020 में भी बिल्कुल सिमिलर पेपर आया था, जैसे 2023 का, मैं फिजिक्स की बात कर रहा हूँ, है ना, बिल्कुल सिमिलर पेपर आया था। फिर उस वक्त क्या हुआ, सारे यूट्यूबर बिल्कुल आसान आसान पढ़ाने लगे 2020 के बाद। आज भी तुम उनकी वीडियो उठा के देखोगे आसान आसान पढ़ाने लगे। और फिर 2021 में एकदम से क्या हो गया, डिफिकल्टी लेवल एकदम से बढ़ गया। देखो इतने इजी क्वेश्चन से इतने से हो गए 2020, 2021 मॉडरेट क्वेश्चन इतने थे इतने हो गए एकदम से, और डिफिकल्ट क्वेश्चन सीधे 7 डिफिकल्ट क्वेश्चन आए एकदम से। पेपर का लेवल, बच्चों की हालत खराब, पेपर में देखते भाई बेहोश हो गए, लोगों को अजीब अजीब चीजें होने लगी, बीमार होने लगे, कुछ बच्चों को उल्टी आने लगी पेपर देख के, लिटरली बता रहा हूँ ये हालत हुई थी 2021 में, पर मेरे स्टूडेंट्स को फर्क नहीं पड़ा। तो एक चीज ध्यान रखना, जस्ट बिकॉज इस साल या इससे पिछले साल क्या हुआ उसके बेसिस पे अगले साल को जज मत करो। 2020 आसान था, 2021 एकदम से डिफिकल्ट हो गया, अब ये आसान है, हो सकता है अगले साल फिर से डिफिकल्ट हो जाए। जैसे 2022 में बायो डिफिकल्ट आ गई थी, इस साल आसान आ गई। अरे भैया अगले साल किसी को नहीं पता फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में से कौन सा डिफिकल्ट आएगा कौन सा ईजी आएगा। तुम्हें अपनी प्रिपरेशन हमेशा तगड़े लेवल पर रखनी है। जैसे फिजिक्स में तुम्हारी प्रिपरेशन 2021 के लेवल पे होनी चाहिए, बायो में 2022 के लेवल की होनी चाहिए, ये ध्यान रखना। कंपेयरिंग विद अदर्स, ये गलती लगभग हर ड्रॉपर बच्चा करता है, क्योंकि जब हमारे जैसे हमारे बैचेस में भी जब ड्रॉपर स्टूडेंट आते हैं तो हम क्वेश्चन पूछते हैं ना, पोल होते हैं अकेडमी पे, तो कुछ बच्चे बिल्कुल फट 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 फटाफट जवाब दे रहे होते हैं और कुछ बच्चे बेचारे सॉल्व कर रहे होते हैं। अब उनको लगता है, जो बेचारे सॉल्व कर रहे थे उनको लगता है इन लोगों ने तो इतने जल्दी आंसर दे दिया, हमारे कॉम्पिटिटर तो इतने जल्दी सॉल्व कर पा रहे क्वेश्चन को, मतलब हम गधे हैं, हमें समय लग रहा है क्वेश्चन सॉल्व करने में, हम तो अभी समझ ही रहे थे, हम तो अभी सोच ही रहे थे कि सॉल्यूशन कैसे करेंगे और बाकी लोगों ने जवाब दे दिया। ये बिल्कुल नहीं करना है। ये एक सबसे बड़ी गलती है जो लगभग हर ड्रॉपर स्टूडेंट करता है। ये तुम्हें नहीं करना, तुम्हें ये चीज समझनी पड़ेगी। जब तुम एक ड्रॉपर बैच पे आते हो तो हर बच्चे का इनिशियल पॉइंट बिल्कुल अलग अलग है। कुछ बच्चे बेचारे ऐसे होते हैं जो इलेवन ट्वेल्थ से भी स्कूल में गए होते हैं, उन्होंने कोचिंग कभी करी नहीं होती, उन्होंने न्यूमेरिकल करे ही नहीं होते, या फिर हल्के हल्के बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड करे होते हैं, उन बेचारों को कुछ पता ही नहीं है। तो एक तरह से उन बच्चों का लेवल फिजिक्स में तो बिल्कुल इलेवंथ के बच्चे लेवल का होता है। अगर इलेवन ट्वेल्थ में तुमने सिर्फ फिजिक्स पढ़ी है, मतलब जब फिजिक्स तुमने सिर्फ स्कूल लेवल पे पढ़ी है, तो तुम इलेवंथ के लेवल पे ही हो, ये ध्यान रखना भी। मतलब जैसे टेंथ के बाद बच्चा आता है, क्योंकि जब हम NEET के लिए पढ़ते हैं तो हमें भाई एक एक डिसेंट लेवल कॉन्सेप्ट से जाना पड़ता है, हमें न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करने होते हैं, कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना सीखना होता है, कॉन्सेप्ट के एप्लीकेशन होते ही नहीं बोर्ड के बोर्ड में। तो तो कुछ बच्चा बेचारे इस लेवल पे बिल्कुल जीरो लेवल पे, कुछ बच्चा है जिसने भाई दो साल मान लो kota में जाके कोचिंग करी थी, अब उसका थोड़े बहुत कम नंबर कम रह गए जिस कारण वो ड्रॉप ले रहा है, या फिर हो सकता है उसने दो साल हमसे ही पढ़ाई करी हो, उसने ऑलरेडी वो डीपीपी बीपीपी सब लगा रखी है, सारी चीजें लगा रखी हैं, उसके नंबर थोड़े से कम रह गए थे, मान लो छह सौ ले गए थे, अब वो छह सौ अस्सी से ऊपर लाना चाह रहा है, वो सात सौ से ऊपर लाना चाह रहा है। तो यार समझो हर बच्चे का स्टार्टिंग पॉइंट सेम नहीं है, तुम्हें यह समझना है तुम्हारा कॉम्पिटिशन उन 400-500 बच्चों से नहीं है जो तुम्हारे बैच में बैठे हैं, तुम्हारा कंपटीशन ऑल इंडिया लेवल पे 21 लाख बच्चा एग्जाम दे रहा है।
तो तुम समझो इनिशियल पॉइंट हो सकता है सबका अलग अलग हो, पर ये एग्जाम में समझो कंसिस्टेंसी का एग्जाम है। इस एग्जाम में रैंक उसकी आने वाली है जो अगले एक साल तक NEET 2024 तक हर रोज लड़ता रहेगा, हर रोज फाइट मारता रहेगा। एंड ऐसे हमने बहुत सारे एग्जाम्पल देखे। ये मैं मोटिवेट करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, ये मैं बिल्कुल भी मोटिवेट करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। जो बच्चे बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करते हैं ड्रॉपर में, पर लगे रहते लगे रहते लगे रहते और एंड तक मॉक टेस्ट में वो उन बच्चों को पछाड़ने लगते हैं जो स्टार्टिंग में बहुत अच्छा कर रहे थे, और कभी-कभी उनको पीछे भी छोड़ देते हैं। मैं रियलिस्टिक बता रहा हूँ, ये कोई रेयर चीज नहीं है, ये हर साल होती है। तो तुम्हें अभी दूसरों को देखना बंद करना है। तुम्हारा काम ये नहीं है कि उससे पहले तुम्हें जवाब देना है, तुम्हारा काम बस ये है टीचर जो पढ़ा रहा है वो मुझे समझ में आ रहा है, मैं अभी क्लास में क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पा रहा, पर घर पे जाके मैं खुद से क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहा हूँ। टीचर ने जो होमवर्क दिया मैं क्या मैं वो पूरा कर रहा हूँ। अगर तुम इतना कर रहे हो, तुम मॉक टेस्ट दे रहे हो, जो भी चीजें मैंने बताई हैं, जो भी तुम्हारे टीचर्स बता रहे हो, उस धर्म को तो बस तुम निभा रहे हो, तो बेटा एंड तक जाते जाते उठ जाओगे, तुम्हारे नंबर साढ़े छह सौ क्रॉस करने लगेंगे। ये हर साल होता है, तुम्हें बस लड़ते रहना है, तुम्हें गिव अप नहीं कर देना दूसरों को देख के। कई बच्चे एक दो महीने बाद यार आपस से तो हो गई नहीं यार, ये तो इतने आगे चल रहे हैं, इनको मैं कैसे नहीं करना दूसरों से कंपेयर। ये बता रहा हूँ सबसे बड़ी गलती करता है बच्चा आके, ड्रॉपर स्टूडेंट स्पेशली करता है। इलेवेंथ के बैच में इतना नहीं होता, बट ड्रॉपर के बैच में होती है वाली चीज, ध्यान रखना। Too many numericals and no theory in physics. अब क्या होता है, मैक्सिमम बच्चा ड्रॉप में आ रहा होता है, उसने इलेवन ट्वेल्थ में स्कूल में पढ़ा होता है ना मैक्सिमम ने, तो उसने बस थियरी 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 करी होती है, नेग्लिजिबल न्यूमेरिकल करे होते हैं। आप उसको बता देते कि भाई NEET में तो न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल है, तो वो क्या करता है, कॉन्सेप्ट समझने पे ध्यान ही नहीं था। कई ड्रॉपर का बच्चा यूट्यूब यूट्यूब पे क्लासेस कर रहा होता है इधर उधर, या फिर खुद से कर रहा होता है, जो भी है, सिर्फ न्यूमेरिकल्स लगाता रहता है, फॉर्मूला पढ़ के न्यूमेरिकल लगाता रहता है, न्यूमेरिकल लगाता रहता है, न्यूमेरिकल लगाता रहता है। और जिन किताबों से कर रहा होता है उनमें वैसे ही न्यूमेरिकल गलत होते हैं, उनमें सॉल्यूशन गलत होते हैं, उनमें आंसर गलत होते हैं, और उनसे पता नहीं क्या कर रहा होता है। बेटा इस तरह से फिजिक्स बिल्कुल नहीं करी जाती है, ध्यान रखना। ये सबसे अगली गलती बता रहे हैं। इंडीड कई यूट्यूबर पे दीदी भैया लोग ही रिकमेंड कर देते हैं, है ना, बहुत सारे। नहीं नहीं नहीं, अपन को दोनों बैलेंस के साथ चलता है। अगर तुम्हें NEET 2023 का भी पेपर उठा के देना है तो मैक्सिमम क्वेश्चन देख के मार्क करने वाले थे, अगर तुम्हारे कॉन्सेप्ट क्लियर है तो, अगर तुम्हें चीजें पता है तो। तो दोनों चीजें इन हैंड जाती हैं, concept and numerical, concept and numerical. जो बच्चे मुझसे पढ़ चुके हैं या फिर यूट्यूब पे भी मेरे बहुत सारे लेक्चर्स, मेरी ऑफलाइन क्लासेस की रिकॉर्डिंग डली हुई है, तुमने अगर देखा है तो जब हम फिजिक्स पढ़ते हैं इंडिया में पता ही नहीं चलता क्या थियरी है क्या न्यूमेरिकल है। अरे न्यूमेरिकल के थ्रू ही हम थियरी सीख रहे होते हैं, कॉन्सेप्ट सीख रहे होते हैं, सब मिक्स होकर चल रहा होता है। That is how you do physics. इसलिए बेस्ट ये होता है भाई, आप एक अच्छे टीचर, जो टीचर हर साल इंडिया के बेस्ट रिजल्ट प्रोड्यूस कर रहा है, आप एक अच्छे टीचर के गाइडेंस में चले जाओ, है ना। जैसे ये मेरे NEET 2022 का रिजल्ट है, ये वो बच्चे हैं जो एक साल और दो साल, एक साल या दो साल मुझसे एक्सक्लूसिवली unacademy ऑनलाइन पे पढ़े थे, इसके अलावा कहीं और ऑनलाइन या ऑफलाइन पे नहीं पढ़े थे। हमने अगर एक सिंगल बैच की बात करें तो आप पूरे इंडिया में किसी भी ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग से कंपेयर कर लो, चाहे kota में हो चाहे दिल्ली में हो, कहीं से कंपेयर कर लो, एक सिंगल बैच से पूरे इंडिया का बेस्ट रिजल्ट प्रोड्यूस करा है, पूरे इंडिया का। आपको किसी और बैच से इसका 50% रिजल्ट भी नहीं मिलेगा, 50% रिजल्ट भी नहीं मिलेगा आपको इस बैच के कंपेरिजन में, कहीं पर भी, कहीं पर भी। 4 स्टूडेंट सिक्योर्ड 180 आउट ऑफ 180, 17 स्टूडेंट, 17 स्टूडेंट्स के 170 प्लस मार्क्स थे फिजिक्स में। NEET 2022 फिजिक्स से बता रहा हूँ, 2023 का रिजल्ट जल्दी आ जाएगा।
43 students secured 160 plus with Om Prabhu securing all India 44। अभी एम्स दिल्ली में पढ़ रहा है, 701 नंबर आए थे टोटल, एक्सक्लूसिवली 2 ईयर स्टूडेंट। तो कैसे कर पाई? ये कोई मैजिक नहीं है, एक प्रॉपर सिस्टम आपको एक सही टीचर के गाइडेंस में पढ़ना है, वो जमीन आसमान का डिफरेंस लेके आता है। अगर आप एक गलत गाइडेंस में चले गए, वहां पे सिर्फ न्यूमेरिकल पढ़ाए जा रहे हैं, रटाए जा रहे हैं, आपकी फिजिक्स खत्म हो जाएगी। मान लो आसान पेपर आ गया तो आप सौ, एक सौ बीस नंबर लेके आ जाओगे, पेपर डिफिकल्ट आ गया 2021 जैसा तो आपके 50-60 नंबर आएंगे। पर अगर आप पहले दिन से सही ढंग से पढ़ाई करोगे ना तो पेपर कैसा भी आए आप 160 प्लस लेके आओगे। मेरे इतने सारे स्टूडेंट्स 160 प्लस लेके आते हैं, इतने सारे स्टूडेंट्स, क्योंकि बहुत आसान होता है उनके लिए फिजिक्स। उनके लिए ये फर्क नहीं पड़ता कि पेपर कैसा है, कैसा भी पेपर है, they are able to do it. तो ये ध्यान रखना, ये मिस्टेक अगेन अवॉइड करनी है अपन को। फोर्थ वाली बहुत सारे लोग कर रहे होंगे अभी वाली गलती, इंडीड उन्होंने प्लानिंग बना ली होगी, कोई यूट्यूब पे दीदी भैया का देख लिया होगा वीडियो, इन्होंने प्लानिंग बना ली होगी, चलो फॉर्मूला लगा के बहुत सारे क्वेश्चन करते हैं अकेले। सूखे सूखे क्वेश्चन नहीं करने, सूखे सूखे फॉर्मूले नहीं पढ़ने, उनके पीछे की कहानी पता होनी चाहिए, उनके पीछे के सारे कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। अब भाई फिफ्थ पे आ जाते हैं, assuming you already know a lot while attending classes. ये गलतियां कुछ बच्चे करते हैं ना, जैसे कुछ बच्चे होंगे जिनके इस साल बहुत अच्छे नंबर नहीं आ रहे होंगे, मे बी लेट्स उनके फिजिक्स में 150 आ रहे हैं, या फिर किसी एक सब्जेक्ट में बहुत अच्छे नंबर आ रहे हैं ना, डिसेंट नंबर आ गए, भाई बायो में मान लो 320 330 आ रहे हैं, केमिस्ट्री में 150 नंबर आ रहे हैं, है ना, 140 आ रहे हैं, तो उनको लगता है यार अब हमें आता ही वाला सब्जेक्ट। तो जब वो टीचर की क्लास में बैठते हैं ना पढ़ने के लिए, तो वो ध्यान से नहीं सुनते, वो लाइक ए क्या पढ़ाएगा, न्यूटन लॉज ऑफ मोशन, एफबीडी मुझे नहीं पढ़ना है यार, ये क्या एफबीडी यार, वेक्टर मुझे नहीं पढ़ना है यार, ये क्या पढ़ा रहे हो, मुझे आता है यार। बेटा ऐसी गलती कभी नहीं करना, पहले ऐसी गलती कभी मत करना। अगर आपको टीचर पे भरोसा नहीं, आप उस टीचर से मत पढ़ो, आप छोड़ दो। पर ये गलती कभी नहीं करना, क्योंकि बेटा चीजें बीच बीच में छुपी होती हैं। जैसे मेरे खुद के बैच में होता है, जब बच्चे आते हैं ना ड्रॉपर में, वो कहते हैं अरे सर एफबीडी इतने आराम आराम से मत पढ़ो सर, ये मत करो सर, ये छोड़ दो सर, ये छोड़ दो। मैं कुछ नहीं छोड़ता, मैं ए टू जेड बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ाता हूँ। बेटा चीजें बीच बीच में छुपी होती हैं जो तुम्हें पता भी नहीं होती। जिन लोगों को लग रहा है उनको ये आता है वो आता है, सिंपल सा टॉपिक है, जब वो उसको बैठ के एक बार पढ़ते हैं तो उनको पता चलता है कि कितना कुछ कचरा भरा हुआ था उनके दिमाग में, कितने कुछ मिसकॉन्सेप्शन बने हुए थे। तो भाई पहले तो देखो टीचर, उस टीचर को ज्वाइन करो जिस पे तुम्हें 100% भरोसा है, फिर 100% डेडिकेशन के साथ एक एक शब्द सुनो। इसमें नहीं रहना कि मुझे सब कुछ ऑलरेडी आता है। अगर तुम्हें आता है तो मत बैठो भाई, आता है तो मत बैठो, पर मैं बता दूं ये तुम्हारा वहम है तुम्हें आता है, ये तुम्हारा वहम है तुम्हें आता है। तो ये करना, ये गलती मैंने भी अपने जमाने में करी थी जब मैं पढ़ाई करता था, ये गलती मैंने भी करी थी, है ना। तो ड्रॉप ईयर में हुआ क्या था, मैं बंसल क्लासेस kota चला गया था ना, इलेवन ट्वेल्थ में मैंने सेल्फ स्टडी करी थी, उस समय मैंने सिर्फ फिजिक्स पढ़ी थी, है ना। तो एस सी वर्मा करी थी मैंने, तो मेरी फिजिक्स पूरी थी, तैयार थी, है ना, फिजिक्स में मेरे नंबर भी अच्छे आते थे, केमिस्ट्री मैंने पढ़ी नहीं थी। तो फिर ड्रॉप ईयर में मैं को, आ, आ, कोचिंग में चला गया था ना, मैंने कहा भाई जेई के लिए अपन, है ना, ड्रॉप लेंगे, kota चला गया था, बढ़िया है ना। तो वहाँ पे मैं क्या करता था, केमिस्ट्री तो बहुत पढ़ता था क्योंकि केमिस्ट्री मुझे नहीं आती थी।
फिजिक्स में मैं टीचर की क्लास ही नहीं सुनता था, मैं सोचता था यार ये टीचर मुझे क्या पढ़ाएगा, मुझे बताएगा, मैंने पूरी एस सी वर्मा कर ली, मुझे मुझे फिजिक्स पढ़ाएंगे ये लोग हैं, मैंने एडवांस के पी वाई क्यू खत्म कर लिए, ये लोग मुझे फिजिक्स पढ़ाएंगे, और मैं क्लास सुनता नहीं था। मैं पीछे बैठ रहा था, मैं कहता ये क्या पढ़ाएगा, ऐसा खुद के दिमाग में मतलब कहानियाँ बना रहा हूँ कि मुझे पढ़ाएंगे मुझे पढ़ाएंगे, अपने आप में वही वो घमंड में। फिर ऐसे ही एक दिन मैं क्या होता, फिजिक्स की क्लास में पीछे बैठ के ऐसे ही कुछ केमिस्ट्री पढ़ रहा था ना, क्योंकि मुझे केमिस्ट्री नहीं आती थी ना। तो एक बच्चा बाहर के बैच से आया था, मैं सेकंड टॉप बैच में था ना, तो वो दूसरे बैच से हमारे एक बैच में आके क्लास करता था। तो कहता है तू पागल है क्या, तू पढ़ नहीं रहा फिजिक्स, इतना बड़ा टीचर है। मैंने कहा ये मुझे क्या पढ़ाएगा, मुझे तो आता है। कहता है यार ये ये टीचर बहुत बड़े, he is the H O D of physics, he is M K S sir, है ना, मतलब मनीष कुमार सिंघल सर थे भाई, बहुत बड़े नाम है भाई kota में ना। तो मैंने कहा ऐसा है क्या, तो मैंने सोचा चलो पढ़ के देख लेते एक लेक्चर क्या है। तो उस समय तक मैंने तीन चार चैप्टर ऑलरेडी छोड़ दिए थे, लगभग डेढ़ दो महीने में मैंने फिजिक्स नहीं पढ़ी थी। उस वक्त वर्क पावर एनर्जी चल रहा था, है ना, और उसमें भी वो पोटेंशियल एनर्जी वगैरह के कॉन्सेप्ट चल रहे थे, वो स्टेबल इक्विलिब्रियम, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम उन्होंने पढ़ाया भाई। मैंने उस दिन एक क्लास करी और मुझे रियलाइज हुआ क्लास में जो भी पढ़ाया था उसका एटी नाइन्टी परसेंट पार्ट तो मुझे आता ही नहीं था। मैंने कहा ये क्या है भाई, मैंने क्या क्या मिस कर दिया। उस दिन के बाद मैं भाई हर रोज आगे सेकंड बेंच बेंच पे बैठता था ना, सेकंड पहली बेंच लड़कियों की होती थी ना, सेकंड बेंच पे बैठता था, जल्दी जाके वो पूरी फिजिक्स की क्लास करता था। और मैंने पूरे साल एक एक शब्द ध्यान से सुना और मैंने रियलाइज करा यार जितना भी मुझे सिखाया ना एटी परसेंट तो मुझे आता ही नहीं था, इतना कुछ मुझे नया सीखने को मिला। और उस साल फिर मैंने रोडोप खत्म कर दी। तो ये मैं अपनी कहानी बता रहा हूँ यार, घमंड में नहीं रहना चाहिए। तो तुम्हें अगर लग रहा है तुम्हारा कोई एक सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है तो टीचर को सुनना बंद मत कर दो, मत करो प्लीज। अगर क्लास तो अटेंड करो ढंग से, तमीज से पूरा सुनो, पूरा सुनो तमीज से, बहुत जरूरी चीज है। ये ओवर कॉन्फिडेंट बच्चे गड़बड़ कर देते हैं मेरे जैसे। आज अगली चीज, completely avoiding strong subject and over compensating for weak subjects, है ना। जैसे जनरली बायो में बच्चे ये गलती कर देते हैं, NEET वाले क्या करते हैं कि बायो को बिल्कुल पढ़ते ही नहीं है। इंडीड कई बच्चे मुझसे आके बोलते हैं सर मुझे बायो नहीं पढ़नी, सर मुझे केमिस्ट्री नहीं पढ़नी, मैं तो सिर्फ फिजिक्स पढ़ने आया हूँ। इंडीड unacademy पे मैक्सिमम बच्चे मुझसे फिजिक्स पढ़ने आता है, है ना, पर मैं उनको भेजता हूँ कि भाई तुम जाके बायो केमिस्ट्री की क्लासेस करके तो देखो भाई, हमारे जो टीचर्स हैं भैया ये kota के टॉप सिक्स टीचर्स हैं। unacademy ने ये बैच कैसे बनाया है, kota के हर कोचिंग के जो हर कोचिंग के जो बेस्ट टीचर्स थे उनको मिला के एक बैच बनाया था। ये तीसरा साल है super achiever batch का। मैं कहता हूँ एक एक क्लास करके देखो, एक क्लास इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की रमेश शारदा सर से करो, एक क्लास फिजिकल केमिस्ट्री की एकेएम सर से करो, एक क्लास ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की एसकेसी सर से करो, एक क्लास जोलॉजी की एजी सर से करो, एक क्लास बॉटनी की भाई संदीप नौटियाल सर से करो। अरे मैं कहता हूँ भाई एक एक क्लास तुम करके देखो, और तुम्हें लगे नहीं पढ़ना तो मत पढ़ना, पर यार एक दो क्लास जाके पढ़ो। जब तुम पढ़ते हो ना ओपन माइंड के साथ, तुम्हें पता चलता है भाई कितना कुछ मिस है। जो तुम्हारे 180 की जगह 150 पे अटके, लेट से मैं ये ओवर कॉन्फिडेंट के बच्चों के लिए बात कर रहा हूँ, जो भी तुम्हारे स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है, लेट से बायो में तुम्हारे इस बार 320 मार्क्स आ गए, तो जो 40 नंबर का गैप है ना बेटा वो सुन के ही भरेगा। तो ये मत करो यार कि जो सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है उसको पूरा छोड़ दें, जो सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है उसे पूरा छोड़ दें, ऐसी गलती प्लीज मत करना।
और सिर्फ वीक जो फिजिक्स लेट से फिजिक्स वीक है तो सिर्फ उसी पे काम करे जा रहे हैं। हाँ, उसको ज्यादा ध्यान दो, ज्यादा समय दो। जो सब्जेक्ट बिल्कुल नहीं आता उस पर ज्यादा समय दो, जो सब्जेक्ट बहुत अच्छे से आता है उसको कम समय दो, पर समय दो। ऐसा मत करो कि छोड़ दो कि पांच महीने तक पढ़ी नहीं रहे, एंड में कर लेंगे, बेटा वो खराब हो जाएगा सब्जेक्ट। तो प्लीज प्लीज ध्यान रखें इन बातों का। अगली चीज, taking it too seriously. Dropper के बच्चे के साथ ही बहुत बड़ी दिक्कत होती है। क्या होता है भाई, घर वाले भाई ताने सुना देते, पहले तो नंबर नहीं आते, फिर बोलते भाई बेचारे है ना, जैसे मैं जब kota गया था है ना, तो भाई पापा ने उधार लिया था, मुझे पता है कोचिंग की फी के लिए ना, उस समय पचासी हज़ार के अराउंड फी लगती थी उस जमाने में भी। तो भाई अलग तुम्हारे ऊपर एक अलग प्रेशर होता है उस वक्त। तो ड्रॉपर स्टूडेंट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है। एक तो एक साल तुम एक्स्ट्रा ले रहे हो, और NEET में तो कुछ बच्चे दो दो तीन तीन साल रहते हैं, तो यार पेरेंट्स इतनी फी भर रहे होते हैं तो बड़े उसमें रहते हैं डर के बिल्कुल एकदम से कि यार कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए। तो तुम्हें ये चीज़ समझनी पड़ेगी, इससे तुम्हारी प्रिपरेशन खराब होती है उल्टी, इससे तुम्हारे सक्सेस पाने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो देखो एक चीज़ समझो, अपन को सीरियसली पढ़ाई करनी है, अपन को पढ़ाई सीरियसली करनी है, पर सीरियसली पढ़ाई करने का मतलब टेंशन लेना नहीं होता, उसका मतलब डरना नहीं होता, उसका मतलब ये नहीं होता कि हर रोज घबराते रहे कि अगर नंबर नहीं आए तो क्या हो जाएगा, कैसे होगा, क्या नहीं होगा। ये दो अलग अलग चीजें हैं। सीरियस एस्पायरेंट होना एक अलग चीज है, और रोज टेंशन लेना, डरते रहना, एंग्सियस रहना, घबराते रहना एक अलग चीज है। रैंक लाने के लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, रैंक लाने के लिए आपको डरने की जरूरत है, रैंक लाने के लिए आपको सीरियसली पढ़ाई करनी है। इन दोनों में फर्क समझो। बहुत से लोगों को लगता है दोनों एक ही चीज होती है। तो सीरियस एस्पायरेंट का मतलब है तुम रोज डरते रहोगे, तुम रोज घबराते रहोगे, तुम रोज रोते रहोगे, तुम रोज परेशान होते रहोगे। पढ़ाई करनी है सीरियसली, परेशान नहीं होना है। इस चीज को समझो, इसका ध्यान रखो। तो अभी के लिए सब भूल जाओ, तुम्हारे ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, तुम्हें किसी को कुछ प्रूफ नहीं करना है, किसी को कुछ प्रूफ नहीं करना है, तुम किसी को कुछ ओ नहीं करते हो, तुम्हें बस अपनी पढ़ाई करनी है बस। सीरियसली तुम्हें रोज बारह घंटे मिनिमम पढ़ाई करनी है, दैट्स इट. मिनिमम बारह घंटे रोज पढ़ाई करनी है, पांच से छह घंटे क्लास, बाकी तुम्हारी सेल्फ स्टडी। हर रोज बस तुम्हें ये करना है, यही तुम्हारा कर्तव्य है। और ये करोगे तो मैक्सिमम चांसेस है तुम अच्छी से अच्छी रैंक लेके आओगे, मैक्सिमम चांसेस है। इन बातों का ध्यान रखना भैया ना, सारे के सारे ड्रॉपर बच्चे। और भाई वीडियो अच्छा लगाओ तो कमेंट कर दो यार, तुम्हें इसमें से क्या सीखने को मिला ये कमेंट करके जरूर बताना कि इनमें से कौन कौन सी गलती तुम कर रहे थे और तुम अब उसको कैसे सुधारने वाले। कमेंट करके मुझे ये चीज़ बताओ। और भाई वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर कर देना, लाइक कर देना। और बाकी जो बच्चे प्रॉपरली मुझसे unacademy के आके पढ़ना चाहते हैं kota के टॉप सिक्स टीचर्स के साथ, तो हमारा नया बैच थर्टीन्थ में से आ रहा है, है ना। इसके बाद एक सिक्सटीन्थ में को आएगा, है ना। तो इस बैच के बारे में अगर डिटेल में जानना चाहते हो तो एक वीडियो मैंने लिंक डाल दी है डिस्क्रिप्शन में, उसको देख सकते हो। अल्टरनेटिवली तुम मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो ना, मैं अपना व्हाट्सएप नंबर भी तुम्हें दे देता हूँ। subscription लेने से पहले कोई भी क्वेरी है, तुम्हारी क्वेरी है, मम्मी पापा की क्वेरी है, तो मैं अपना व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूँ, इस पर मुझे मैसेज कर देना।
डिस्क्रिप्शन में भी डला हुआ है व्हाट्सएप नंबर, है ना, seven zero four triple two double three six nine, ठीक है। और जो बच्चे इस वीडियो की रिकॉर्डिंग फ्यूचर में देख रहे हैं, हमारे क्रैश कोर्सेज वगैरह बहुत सारे बैचेस आते हैं, तो उस वक्त कौन सा नया बैच आ रहा है, उस वक्त unacademy पे क्या ऑफर चल रहा है, उसके लिए जानने के लिए मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना। बाकी टेलीग्राम की लिंक भी डली हुई है डिस्क्रिप्शन में, है ना, NEET अंडर स्कोर फिजिक्स है टेलीग्राम चैनल, उसको ज्वाइन कर लेना भाई, वो भी लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। वहाँ पे मैं लेटेस्ट अपडेट आते रहते हैं। मैं यूट्यूब पे भी बहुत सारी चीज़ें फ्री में कराने वाला हूँ, तो वो सारी चीज़ें तुम्हें टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम पे रहोगे तो कनेक्टेड रहोगे ना। बाकी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और जो बच्चे फिजिक्स लाइव कोड यूज करके सब्सक्रिप्शन लेंगे वो मेरे पर्सनल गाइडेंस में उनकी पूरी प्रिपरेशन होगी, एक साल पर्सनल गाइडेंस में रहेंगे मेरे, है ना, ठीक है। और उनको मेरे PREMIUM GROUP में एंट्री मिलेगी। PREMIUM GROUP क्या है, यही रीजन है बच्चे इतने सारे बच्चे 180 में से 180 ला पाते हैं ना। इसको जानना है तो इसके बारे में भी एक वीडियो बनाया है 4-5 मिनट का, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसको देख लेना। इन शॉर्ट बोले तो सुबह से शाम तक तुम्हारी डाउट सॉल्विंग चलती है। जो kota और दिल्ली के टॉप टीचर्स हैं, जो टॉप कोचिंग्स में पढ़ा रहे हैं, वो लोग तुम्हारे डाउट लेते हैं। मेरे साथ मेरी टीम तुम्हारे के साथ तुम्हारे ऑडियो कॉल सेशन होते हैं हर रोज, हर रोज, हर रोज होते हैं, एवरी डे, सुबह से लेकर रात तक डाउट चलते हैं, including Sundays and holidays, Diwali हो, होली हो, ईद हो, किसी भी दिन, हर दिन तुम्हारे सुबह से लेकर रात तक डाउट चलते हैं, क्योंकि तुम हर रोज पढ़ाई करते हो। चलो भाई, bye bye guys, bye bye. कोई और क्वेरी हो व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, और प्लीज कमेंट करके बताओ तुम्हें कैसा लगा, क्या गलतियां तुम कर रहे थे, क्या तुम सीखे हो, और वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, एटलीस्ट एक दोस्त के साथ शेयर करो ताकि उसकी हेल्प हो सके।